एक बर्ष अगी एशाई समय तिर आमियरू COVID-19 को प्रारमिक असर बोग दै थियों। मानिश को जिवन र अर्थतंत्र को रक्षया बीच कसरी संतुलन कायम गरने भन्ने मा बहस जारी थिये। आमिले जिवन पहिला बन्यों र त्यही अन्रूप योजनारू बनायों। एक बर्ष पची समिक्षया गर्दा हमरो निळाए स्वाइथ यो बन्ने मा अईले दुविदा रायन। देश्वाशी को जिवन रक्षया मामारी को रक्थाम नियंत्रन तथा उफचार मा आमरो शेमता को आदिक-ादिक प्रयोग भयो। सबई को सयोग मा गतबर्ष को कात्तिक अंतिशम्ममा हमी मामारी लाई नियंत्रन गरने इस्थितिमा आई पुगे का थियो। एस शफल्था को लागी मामारी बिरुद्ध अग्रपंग्तिमा कारेरत चिकित्सक, स्वास्थ कर्मी, सुरक्षय कर्मी, चालग र सफाई कर्मी सहित सबई तहर तपका का राष्ट्रसेवक कर्मचारी हरुको भोमिका उल्लेखनिय रहो। तेस असामान्य गडिमा संक्रमित हरुको उफ्चार अब्यवस्तापनमा अहरात्र खट्ने सबई को त्याग समर्पंड लगन सिल्ताकुमा उच्च अप्रशमचा गर्दाचु। अईले हामी COVID-19 महमारी को दोस्रों लहर को सामना गर्दाईशू। कोवीट को यो लहर नयां शो रूप मा थब गातक रूप मा देखा परेगुँच। शंक्रमण को दर र मिर्तु दर गतबर्श को तुला नामा बढ़ी चौ। हीजो को 24 गंटा को तथ्यांक लाई उधारण को रूप मा लिदा PCR परेक्षन गरिये का 17770 केस मद्दे जन्डे 43 परतिशत अर्थाद 7211 मा शंक्रमण देखियेगोच। हीजो सांस सम्म कूल शंक्रमित संख्या 3,36030 पुगेगोच। कूल शंक्रमित मद्दे निको वाय का संक्रमित चवराशी दसमलब 5 परतिशत। निको होने क्रम्म राय का संक्रमित 14.5 परतिशत। र ज्यान गुमावने को संख्या 0.9 परतिशत। 30 जिल्लामा 200 बड़ी र 15 जिल्लामा 500 बड़ी संक्रमित संख्याच। 22 जिल्लामा COVID संक्रमित रेकड़ वाय का सन। 29 गते संख्या को कूल संक्रमित मा 38 दसमलब 4 परतिशत। काठवानड उपतेका मात्रेशं। 24 जिल्लामा मात्रेशं। 35 दसमलब 4 परतिशत। शंक्रमित रेकड़ी संक्रमित रेक अश्पतालमा उपचार गराय रहनुवयका र घरमे ऐसुलेशन मा बशी श्वास्तलाब गरी रहनुवयका संप्य। दिदिवाईनी तथा दाजवाई अरुको सिग्रश्वास्तलाब को कामना गरदचु। हाल सम्म तिनजार बंदा बड़ी देश वासीले अनाग मा एस माहमारी वाट जीवन गुमाउनु परेकुमा दुखवेक्त गरदचु। र वाहरुका शोकाकुल परिवार जन्मा गईरो समवेदना प्रकट गरदचु। दिदिवाईनी तथा दाजवाई अरु। गतवर्श यो माहमारी नेपाल बित्रिन अगी नहीं। सरकारले येसको रोग थामर नियंत्रन का लागी। सरकारी निकाय विच समनोय गरी प्रवावकारी कामगर्न, माननिय उपपरदान मंत्री को सम्य जगत्तुमा, COVID-19 संकट व्यवस्थापन केंद्रिय निर्दसक समिती गठन गरेको सबैलाई उचानकारी नहीं। तेसाई को योजनामा देश वर वल्डिंग सेंटर र आईशोलिक संकेंद्र बनाई एको थियो। क्वारेंटीन को व्यवस्थापन र अश्पताल अरुमा सिग्र उफचार को व्यवस्था मिलाई एको चौ। सुन्यको संख्यामा रायको PCR परेक्षन ल्याब संख्याक्रमस बडाउंदै लगिये गो थियो। आल सरकारी र नेजी इस्तर का गरिश ताशी इस्थानमा PCR परेक्षनोंने गरेको चौ। सबय जशो अस्पताल लाई COVID को उफचार गरन सक्नी इस्थितिमा पूर्याई एको चौ। गत वर्ष गत एक वर्ष गो तोलनामा स्वास्त सम्रचनामा उल्येखने शुदार गरिएको चौ। सबय इस्तानिय तोमा 5.45 सहया का आधारवुत अस्पताल निर्मानर केंद्र तथा प्रदेशमा संक्रामक रोग अस्पताल निर्मानर निरुद्ध शबयलाई निशुलक खोब उपलबद गराउने प्रक्रिया सुरु गरिशके काचौ। आपना देशबासी लाई कोरोना विरुद्ध खोप लगाउने मां आमी दच्छिन एशिया मां भारत पछी पहिलो मुलुगाउं। आल सम्मा मां करीब 21 लाख लाई पहिलो डोज खोप लगाई शक्किये गुछा। दोसर डोज खोप लगाउना आरम्म गरीए गुछा। अईले सम्मा जण्डाई तीन लाख सत्तरी हजार ले दोसर डोज खोप लगाई शक्किये गाशा। इस संख्या मां स्वाष्टकर्मी लगायत अन्ने अग्रप मंक्ति मां खट्चिने वेक्तियरू रहे गाशा। मित्राष्ट अरुवाट सायता का रुपमा प्राप्त खोप का अतिरिक्त नेपाल सरकार ले आफई आभशेक मात्रामा खोप खरित परक्रिया शुरू गरी सके गुछा। चिन रूस लगायत खोप उत्पादक राष्टर तथा कोव्याक संग निरंतर संपरगर समनोय गरी छीटो वन्दा छीटो पर्याप्त मात्रमा खोप लाई शक्न नेपाल सरकार प्रयत्न सिल्चा। दिदिवैनी तथा दाजवाय अरू, कुनाई पने नागरिक, स्वास्थाशु विदाबाट बंचित हुनुन नपरश रा मामारी का कालन कसेली जीवन गुमाउनुन नपरश बन्नेमा सरकार संबेदन सिल्चा। नागरिको जीवन रक्ष्या एस सरकार को पहिलो दाईत हो बन्नेमा मा पुना जोड़ दिन चाहांच। त्यसेले मामारीको दोसरो लहर को रोक्थाम र नियंत्रन का लागी सरकार का सबी सम्मिंत्र परिचालन छन। शंग परदेश र इस्थानिय तह बीच सम्मनोयात्मक एबं प्रभावकारी डंगले कोवीड विरुद्ध को लड़ाई लाई कारे अगी बढ़ाउन परदेश केंद्रित होने गरी ओले नेफाल सरकार का एक एक जना मंत्री लाई फोकल ब्यक्ती तो किये गोजा। शंक्रमणको शांगल चुणाउन अस्पताल वा आईशोलेशन केंद्रको व्यवस्ता गरे र मात्रे पूग दैन एक अधसम्मा लगडाउन आवशेक हुंचा वन्ने बिग्गे अरुको शल्ला अनुसार केई अवधिका लागी निशे दाग्या जारी गरिये गोजा। ये सलाई थब कडाई गरिदेश रप्रवावकारी डंगले लाग गर्न पहिले जई सबैबाट स्वाय भुने अपेक्ष्या सरकारले राखे गोजा। ये दोयजार अठत्तर वैशाक 20 गते राती 12 वजे देखी वैशाक मसांत सम्मा अंतरिक उडान बंद गरने निडाय गरिये कोजा। इस्तल मार्ग वाट विदेशी नागरिक को आवागमन बंद गरिये कोजा। नेपाली नागरिक प्रवेश्का लागी नेपाल वारत वीच रायका सीमा नाका मद्दे तेर नाका मात्र संचालन मा लेहिये कोजा। आपुरती वेवस्ता प्रवावित नहुने गरी। शो संग संबंदित जुहानी का साधन मने यथावत संचालन होने वेवस्ता मिलाईये कोजा। बारत संग सीमाना जोडियका नाका मा रहेका हेल्थ डेस्क बाट एंटिजेन परिक्षण गरेर मात्र सीमा प्रवेश्क गरने ब्यवस्ता मिलाईये नेच। सबई तहमा कंट्याक्ट ट्रेसिंग बड़ावन लगाईये कोजा। इस्तलमार्ग चार्टड वा उद्धार रवाई उडान बाट आउने हरेक बेक्तिलाई परिक्षण गरिनेच। कोई शंक्रमित पाईये मा उनिये अरुलाई उपचार गरेर मात्र समुदायमा पठाउने ब्यवस्ता मिलाईये कोजा। परते किस्थानिय निकायले नेपाल बाईयर वाट आउने बेक्तिको अभिलेक राखी क्वारेंटिन, आइसोलेशन तथा उपचार को ब्यवस्ता गरनेर गर तथा संस्थागत आइसोलेशन को नियेमेत अनुगमन गरने प्रबंद गरिये कोजा। सरकारी तथा अन्ने कारेले मां एक चाउथाई कर्मचारी वाट कारे सम्पादन गराउना सुर्ण गरिये कोजा। अत्यवसेक भायक अन्ने कारेले संस्ता वैशाक मसांत सम्मबंद रहने शन। नेपाली चेना लाई परदेश्त तथार आग दानिमां स्चिग्र एक हजार सईयाको अस्थाई अस्पताल निर्मार गरनन निर्देशन दिये खुछ। बीर उस्पिताल को नया भवन रनेपाली शेना को त्रिचंद्र मिलिटरी उस्पिताल काट्मांड उपत्य के करें। कोविट अस्पिताल गुरुप मां संचानन गर्नेशन। कोविट अस्पिताल गुरुप मां संचानन गर्नेशन। कोविट अस्पिताल गर्नेशन। कोविट अस्पिताल गुरुप मां संचानन गर्नेशन। कोविट को विचार मां प्रयोगुने एंटी वाहिरल अउसदी तथा अन्ये जिवन रक्षक अउसदी पर्तेक अश्पताल ले मोधात मां राखनु पर्नेवेवस्ता गर्येगुछ। एसता अउसदीको किर्थिम अवाब शिर्जना गर्नेर कालो वजारी गर्ने लाई कड़ा कारवाई गर्नेश। स्वास्त जन्सक्तिको अवाब होन नदिन। श्रंग प्रदेश रईस्थानिय तवमा अवकास प्राप्त चिकित सक्त था अन्य स्वास्त कर्मी लाई एक बर्षे का लागी करार मा भर्ना गरिने छा। COVID-19 को पैचान निदान उप्चार र विरामी को उशार प्रशार र सब व्यवस्थापन मा पर्तेक्षे रूपमा समलंग नचिकित सक्त श्वास्त कर्मी चालक तथा श्वास्चालक र सफाई कर्मी का साथ है कर्मचारी अरुलाई शुरू तलब इसकेल को 50% जोखिम भर्ता परिवार को उफ्चार र विमाको व्यवस्था गरिने छा जनस्वास्त मापदंड पालन गराउन शुरक्ष्या कर्मिलाई टोल बस्ती गल्ली तथा अन्ने ठावमा परिचालन गरी 24 गंटा अनुगमन र निगरानी गरिने छा मापदंड को उल्लंगन गरने लाई कानन भम चेत्र अंछ, महामारी नियंतरन भॉयसंग अर्षतंतर र रोजगारी का चेत्र लाई दोस्त होनन दीन आवशेक प्रभंद गरिने न गरिने छा जन स्वास्थ का माबदन्ड पालना को नेत्र तो ग्रिया मंत्रा लएले र जन चेत्ता ना को नेत्र तो शुचना तथा शंचार परविदी मंत्रा लएले गरनेशन। પरइचા, ઉपचार, તથા અને વષે, સ્વાસ્ત તથે જન્શીંખે મનતરલએ લે રખોપ આयાદકો નેતર્તો પરારાષ્ન मंत्रालाईले गरने छनुए अंतर मंत्रालाई शमनोयमा काम गरेने छा। दिदिवेनी तथा दाजवायरू महामारीको संक्रमन बढ़ना नदिने सरकारले आफनो दायत्तो हर आलत्मा पुराग गर्छो। एसलाई प्रभावकारी बनावना सरकार का सहा थाई आम नागरिको पने उत्तिके भूमिकाउंच। तेसेले शक्वर घर्मी बशू। गर्वायर निश्कीनु परेमा अनिवारे रूपमा सही तरीकाले माक्स लगाउ। शमय शमय मा शावन पानले हाद्दो हूं वा स्यानी टाईजर ले हाद्सभा गर्ने करूं। भोज बतेतर तथा पर्व घर्मी मनाउं। बवतिक दुरी कायम गरूं। बेडवाडबाट टाडे रूं। अल्लार अफबाहरुबाट ब्रमित्र प्रवावित नौं। चिकिट्चाक बेग्य तथा प्राविदिक हरू को सलला लाई पालन गरूं। दयरे गरूं। शम्यमता अपना हूं। शावदान हूं। तर आतंकित्न हूं। गतवर्ष गरियेको बंदावंदीर जारी गरियेको निस्य दाग्या का समयमा आमिले पालाना गरेको अनुशासनले माहमारीको असर धेरे हर्षम्म कम्मुन गयेको थियो। एसमा भयको हेल्चेक्राईले क्रमश माहमारी फईलिन बल्पुर्यायको तथ्यलाई आमी सबयले मनन गरों। न बुलाउं माहमारीले कसेलाई पनी छोड़ देन। अन्तेमा माहमारी नियंत्रण का लागी सरकारले चाले का कदम र लियका पहलमा सबयको साथ सयोग प्राप्त हुने अपेक्षिया गर्दछु। चिकेचक, स्वास्तकर्मी, कर्मचारी, चालक, सचालक, सफाई कर्मी एवं संबद्ध सबयलाई बिचलित नवाई आफनो कर्तबे निर्भागर्णमा हारदेक आवान गर्दछु। राजनितिक दल का नेता कारेकरता, सामाजिक संक्ष्णता एवं पर्देश्त था इस्थानियता का जनपरतिंदियरुलाई, कोविड विरुद्ध जनचेतन जगाउनर अशाहायलाई सयोगर्न समेत आगर गर्दछु। परदेश्च जोब नेकर निबस्तवाइ्प लाकरोस्ट्र सबते हो चौन Corinth भज्य कोस्तर। ूंज अबर्द्ध चौन का का विर्म मैं लाज कुट्ष्णियरूवार्ट निप्टोर्णता का ए मिढधै इस्तिए्टा ए प्स्रदगत्णताश अचने संस्ट। अपिस्ट लाः चांस ऺंडेवे और लागब कुछिश्ट फे सबस्टें की उत्यू फिस्टेंग टूट इज फिस्ट घल्डबश्य जारा ले लागवा सूटें लेवे को करत लेड दे स कंवार। नंपलग टाइम लाव टूटी खेंग ही इलिगत ही हैं। यहांग बेस्ट आपनीजस अप सेखना नगर अधर इवस्तर है वफ चूवब थने टोरी प्रोट इश्टी्ट गोटेट टाव फिन इंचरेस समय एपसाच इनल्प दोजबू और बिलुब तक जडाम से जडिए अजब कर दोरीज़ इनल्पलिली और ऑन अस्जब एव पर through our collective efforts we are of the view that vaccines and critical care medicines are global goods and everyone should have access to it since we are living in an interconnected and interlinked world pandemic like this it spares no one and no one is safe it is in this vein i would like to request our neighbors friendly countries and international organizations to help us with vaccines diagnostic equipment and kids oxygen therapy critical care medicines and critical care furniture to support our ongoing efforts to combat the pandemic thank you very much thank you all